वेलकम ओन विशेकटमी जब आव अपनी वेबसाइट के यूजर के द्वारा उसके कंप्यूटर या लेप्टॉप से कोई फाइल ब्राउज करवाकर अपनी वेबसाइट के डाटाबेस में अपलोड करना चाहते हैं तब आप stml form के file element के यूज करते हैं इस वीडियो में सिखने वाले हैं file element insert करना यह हमारा वेबपेज और यह है इसका source code file element insert करने के लिए आपको form tag में लगाना है input type file ओके save करते हैं and refresh करते हैं इस तरह आपको file element दिखाई देता है यहाँ पर आप जैसी इस element पर क्लिक करेंगे एक window open होगी और आपको आपके computer में जितनी डारेक्टरी थे हैं और इतनी file से वह सब शो होने लगेगी तो आप यहां से select करके इन्हें upload कर सकते हैं submit करने के बाद ठीक है ठीक है चाहँ कि उसर प्रोफायल पिक्चर अप्लोड करें रिफ्रेश कि देख तो युजर यहाँ रिख करेगा ब्रावज पर फ्रोफायल पिचर क्लिक करेगा लेकिं उसर वीडियो पर विख कर सकता है MP3 पर भी क्लिक कर सकता है और TXT फाल पर भी क्लिक कर सकता है So एसा ना हो इसलिए हमें हमारे फाल एलिमेंट पर कुछ रिस्रिक्शन लगाने होंगे कोई रोक लगानी होगी So एसा करने के लिए आपको एट्रिब्ट उस करना है Accept is equal to आप चाहते हैं प्रोफाल पिचर अपलोड कराना तो आपको यहां पर लिखना है image forward slash and star for all format ठीक है Save करेंगे and refresh अब हम ब्राउस करते हैं तो हमें only image file शो हो रही है जो other format files थी वो display नहीं होगी hidden हो जाएगी है अपर सेम अगर आप audio file अपलोड कराना चाहते हैं तो audio लिखना है and refresh आपको audio file शो होगी same for video files आपको लिखना है video and show and refresh अब आपको video file शो होगी इस तरह हम हमारे website के किसी form में कोई file user के द्वारा अपलोड करा सकते हैं और उपने database में save कर सकते हैं okay so इस video में इतना ही see you in the next video bye bye